दोस्तो जूनियर NTR के फिल्म देवरा ने शुरुवाती पांच दिनों के अंदर दुनिया भर में रिकॉर्ड तोड कमाई कर ली है मिक्स रिवियूज मिलने के बावजूद भी ये फिल्म उनके करियर की वन ओफ दा बिगेश्ट ब्लोक बेश्टर सिर्फ पांच दिनों में ही बन चुकी है दोस्तों अकर बात के फिल्म देवरा की तो दोस्तों देवरा फिल्म एक एक एक्शन ड्रामा थ्रिलर फिल्म है जिसे हिंदी तमिल तेलगू मल्यालम कर्नाड़ा टोटल पांच भासाओं में 27 सितंबर को रिलीज किया गया था और इस फिल्म को सिनेमा घरों में अब पांच दिन हो चुके हैं बताना चाहेंगे दोस्तों इस फिल्म को डायरेक्ट किया है कोटला सिवा ने और इस फिल्म के लीडिंग स्टार कास्ट में जूनियर एंटी आर के साथ हमें जानवी कपूर और सैफ अली खान देखनों को म सामयाब रहेगी क्योंकि दोस्तों फिल्म के रिलीज होने के पहले इस फिल्म का हिंदी बज पूरी तरह से ठंडा पड़ा था लेकिन दोस्तों जैसे ही ये फिल्म में रिलीज हुई उसके बाद हिंदी ओडियंस की तरफ से फिल्म को काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला और देखता ही देखता है इस फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों के विकेंड में ही हिंदी मार्केट में तो तगड़ी कमाई की साथी साथ फिल्म ने सभी भासाओं से भी दुनिया भर के कलेक्षन विकेंड के तीन सो करोड़ पे से जादा के किये लेकिन दोस्तों आपको बताया दे कि जैसे ही फिल्म का विकेंड खत्म हुआ और चौथा दिन आया यानि की मंडे उसके बाद इस फिल्म की कमाई में एक बहुत बड़ी गिरावट देखनों को मिली जिहां दोस्तों बैसिकली हर बॉलिवुट की और साउथ की फिल्मों के कलेक्शन चोथे दिन यानि की मंडे से कम हो जाते थे उसी तरह देवरा फिल्म के भी चोथे दिन के कलेक्शन काफी ज्यादा नीचे चले गए लेकिन दोस्तों जितना हम सबने सोचा था न उससे भी ज्यादा डाउन इस फिल्म के कलेक्शन चोथे दिन हो गए थे और पांचवे दिन तो इस फिल्म की ओक्यूपेंसी चोथे दिन के मुकाबले और भी कम हो गई है लेकिन दोस्तों कोई टेंसन वाली बात नहीं है फिल्म ने पांच दिनों में अल्रेडी तगड़ी कमाई कर ली है और कल है दो अक्टूबर यानि की गांधी जैनती जिसके चलते कल रहेगा हॉलिडे और कल एक बार फिर से ये फिल्म दुनिया भर में एतिहासी कमाई करेगी जिहां दोस्तों पूरी पूरी उम्मीदे हैं कि यहां पर देवरा फिल्म जूनियर एंटियार के करियर की एक और ऐसी फिल्म होगी जो की दुनिया भर में पांसो करोड़ पैसे ज्यादा की कमाई करेगी हाला कि दोस्तों इस वक्त अगर बात कर ली जाए देवरा फिल्म के पांच दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में तो जैसा कि आप सबको पता है कि देवरा फिल्म ने सिनेमा घरों में अब पूरे कर लिये हैं पांच दिन और अगर बात करें इस फिल्म के पांच दिनों के कलेक्षन की तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों के विकेंड में तो दुनिया भर में ताबर तोड़ कमाई की लेकिन चोथा दिन यानि की मंडे के बाद इस फिल्म के कलेक्शन दिन पे दिन ड्रॉप होते जा रहे हैं तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको इस फिल्म के विकेंड कलेक्शन बता देते हैं उसके बाद हम वर्ल्ड वाइट कलेक्शन पांचों दिनों की बात करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों देवरा फिल्म ने सुरुआती तीन दिनों के विकेंड में हिंदी नेट कलेक्शन 29 करोड 22 लाख रुपे का किया था वही साउथ भासा यानि की तमिल तेल्गू मल्यालम करनाडा साउथ भासा से तीन दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन 174 करोड 68 लाख रुपे का रहा यानि कि दोस्तों यहाँ पर देवरा फिल्म सिर्फ तीन दिनों के विकेंड के अंदर ही All India Net Collection दोस्तों 4 क्रोड उपे से ज्यादा का कर चुकी थी वही फिल्म का जो India Gross Collection है वो 243 क्रोड उपे का हो चुका था लेकिन दोस्तों जैसे ही चौथा दिन आया उसके बाद इस फिल्म ने पूरी तरह से सोक कर दिया था क्योंकि दोस्तों हम सबको क्या लगा था कि ये फिल्म चौथे दिन यानि की पहले Monday Box Office पर Worldwide Market में 25 क्रोड उपे की कमाई करेगी लेकिन दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी की यहाँ पर देवरा फिल्म ने अपने चौथे दिन इंडिया ग्रोस कलेक्शन सिर्फ 15 क्रोड उपे की रेंज में किया जो की काफी कम कमाई थी चौथे दिन के हिसाफ से हाला कि आपको बता दे की फिल्म को जो आज उक्यूपेंसी मिली है वो कल के मुकावले 7-8% और भी ड्रॉप हो चुकी है तो जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक देवरा फिल्म अपने पांचवे दिन लगभग इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर रही है 13 करोड उपे की रेंज में इसी के साथ देवरा फिल्म का सुरुआती पांच दिनों के अंदर अल इंडिया ग्रोस कलेक्शन हो रहा है 271 करोड उपे का जिहां दोस्तो पांच दिनों में ये फिल्म इंडिया ग्रोस कलेक्शन 271 करोड उपे की रेंज में कर रही है हाला कि आपको बताएदे कि फिल्म का जो पांच दिनों का वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो लगवग 358 करोड उपे का हो रहा है तो दोस्तों फिल्म ने पांच दिनों में तो एक तरह से डिसन्ट कमाई की है लेकिन अब कल है दो अक्टूबर यानि की गांधी जैन्ती नेशनल हॉलिडे तो पूरी उमीद है कि कल इस फिल्म के कलेक्शन में एक बड़ा उच्छाल आएगा हाला कि देखते हैं कि इस फिल्म का जो लाइप टाइम कलेक्शन है वो आखिर कहां तक जाता है क्या ये फिल्म 500 करोड उपे पर रुक जाती है या फिर उससे आगे 7-800 करोड का कलेक्शन करेगी लेकिन देखते हैं कि फिल्म का लाइप टाइम कलेक्शन आखिर कितना होता है वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है देवरा फिल्म का लाइप टाइम कलेक्शन कितना रहेगा दोस्तों अपनी राय कमेंट में जरूर बताईएगा और डेली बॉक्स आफिस कलेक्शन वीडियो देखने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजीगा